नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 31 मार्च 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शुक्रवार का है, शुभ नाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, वसंत ऋतु है, चैत्र महीना है, शुक्ल पक्ष की 10वीं तिथि है, नक्षत्र पुष्य है, योग सुकर्मा है। दिन का जो कर्ण है वह तैतिल है और जो रात का कर्ण है वह गर है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह सात बजकर तिरपन मिनट से लेकर नौ बजकर छब्बीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सात मिनट से लेकर बारह बजकर छप्पन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर दस बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर बारह बजकर इकतीस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर तीन बजकर छत्तीस मिनट से लेकर पाँच बजकर नौ मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन कर्क राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा रवि के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो रिलेशनशिप है वह काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफी बिजी डे आज आपका हो सकता है। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उस प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपको आज के दिन काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के दशम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज का जो दिन है आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट हो, हो सकती है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप के भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज आपका जो उत्साह है या फिर जो एनर्जी है, कॉन्फिडेंस है, काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए भी नजर आएंगे। कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। दिन काफ़ी अच्छा है। आज के दिन भाग्य का साथ भी मिलता हुआ नजर आएगा। बहुत ही अच्छा दिन है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। काफ़ी बिजी डे आज आपका हो सकता है। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। काम तो आपके बनेंगे लेकिन आज आप काफ़ी ज़्यादा थके थके हुए नजर आओगे, लेकिन जो भी काम है वो आप में ले सकते हो। कुल मिला के देखा जाए तो मिला जुला दिन आपके लिए साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपको अच्छी मदद मिल सकती है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, सलाह मिल सकती है। उसी प्रकार अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ ये चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी खबर आज के दिन आपको मिल सकती है। अगर आप जॉब ले सकते तो जॉब वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। आपके काम के एप्रिसिएशन भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि।
वृश्चिक राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के पंचम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा और काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी दिन है आपके लिए। आज आपका कॉन्फिडेंस बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। हालांकि घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, लेकिन जो भी काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार फ्यूचर के बारे में अगर आपने कुछ सोचा है तो वो आज के दिन आपको कुछ अच्छी इंट्यूशंस आ सकते हैं, खास करके आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड। कुल मिला के देखा जाए जो भी काम आप हाथ में लोगे वो आज पूरे होते हुए नजर आएगा। आज आपका जो मूड है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के चतुर्थ भाव में स्थित रवि के साथ ये चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ आज आपकी हार्मनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है, लेकिन स्वास्थ्य की जो समस्या है उसके ऊपर ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। अगर आप विवाहित हैं तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आप आपकी हार्मनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। अगर आप विवाहित हैं तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हार्मनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट वगैरह हो सकती है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी खबर आज आपको मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण और आप के राशि में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ आज आपकी हार्मनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए भी नजर आएंगे। आज आपका जो नज़रिया है वो भी काफ़ी पॉजिटिव देखा जाएगा। उसी प्रकार आज, आज आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो कोई भी महत्वपूर्ण काम है वो आप हाथ में ले सकते हो। भाग्य का साथ काफ़ी अच्छा मिलता हुआ नजर आएगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 31 मार्च 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है brahmandsiddhi astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।